गुद मॉर्निंग फ्रेंज मैं हूँ डॉक्टर रादिका और आज मैं आपके साथ एक नई मेडिसेन लाई हूँ वीपिंग टेलेंसी के ऊपर नेट्रम्योर लास्ट वीडियो में हमने पलसिटल और लाइकोपोडियम के बारे में जाना और आज हम जानेगे नेट्रम्योर के बारे में नेट्रम्योर के बच्चों और बड़ों को भी बहुत रूना आजाता है, बिना किसी वज़े के या किसी भी छोटी सी वज़े से उन्हें रूना आजाएगा, उन्हें और सांत्वना दी जाए तो और उन्हें गुसा जड़ेगा, अकसर ये लोग थोड़े sad होते हैं, depressed होते ह बिना किसी वज़े से, खास्ते खास्ते भी इन्हें रोना आजाएगा, ये थोड़े अनीमिक होते हैं, और usually due to loss of fluids, या तो mensels की वज़े से, या seminal emissions की वज़े से, fluid loss होने की वज़े से, इन्हें ये medicine effective रहती है, अकसर इन्हें ठंड जल्दी लगने की tendency होती है, जीब, अग उसके अलावा, नमक इन्हें बहुत पसंद होता है, उपर से भी नमक ये डाल कर खाते हैं, और इन्हें अकसर सिर्धर हो जाता है, और सिर्धर सुभा के समय होता है, जैसे-जैसे सूरज चड़ता रहता है, वैसे इनका सिर्धर बढ़ता रहता है, और direct exposure to sun में, इनका सिर् और रोनी की टेंगेंसी है तो आप मेडिसिन ये वाली ट्राय करके देख सकते हैं जरूर इस वीडियो को लाइप और सब्सक्राइब करें हम कुछ और नई हो मेडिसिन के साथ आपके पास आएंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार